गुड इवनिंग बच्चों। <clears throat> देखिए, आज का हमारा टॉपिक है मेथड ऑफ polarisation, ध्रुवण की विधियाँ। हम लोग आज ये पढ़ेंगे कि यूपीएल को पीपीएल में कितने तरीके से बदल सकते हैं, वो कौन-कौन से मेथड हैं जिसके द्वारा हम किसी अनपोलराइज्ड लाइट को प्लेन पोलराइज्ड लाइट में कन्वर्ट कर सकते हैं। आप जानते हैं कि जब हम यूपीएल को पीपीएल में कन्वर्ट करते हैं तो इस प्रोसेस को या इस फेनोमेना को पोलराइजेशन कहते हैं। तो हम एक अध्रुवित प्रकाश को ध्रुवित प्रकाश में कैसे बदलें, तो इसके लिए कितना मेथड है? तीन मेथड है। पहला मेथड है by use of Polaroid. Polaroid के उपयोग से, तो आप लोग पढ़े होंगे लास्ट क्लास में कि पोलरॉइड एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है जो यूपीएल को पीपीएल में बदलता है। तो हम लोग अगर पोलरॉइड का यूज करें तो हम आसानी से यूपीएल को पीपीएल में चेंज कर सकते हैं। तो एक ये मेथड हो गया। दूसरा मेथड है बाय स्कैटरिंग, यानी प्रकीर्णन द्वारा। आपको हम स्कैटरिंग पढ़ाए थे रे ऑप्टिक्स में, तो दूसरा तरीका क्या हो गया? बाय स्कैटरिंग। और तीसरा तरीका है बाय रिफ्लेक्शन, यानी परावर्तन द्वारा। तो हम लोग यहाँ पर ये जो पहला तरीका है by the use of Polaroid, तो पोलरॉइड तो आर्टिफिशियल सब्सटेंस होता है, इसको तो आदमी ने बनाया, तो पोलरॉइड कैसा सब्सटेंस है? मैन मेड। तो इसका मतलब ये कौन सा मेथड हो गया? आर्टिफिशियल मेथड, यानी कृत्रिम तरीका। जबकि ये सेकेंड स्कैटरिंग और ये जो थर्ड है बाय रिफ्लेक्शन, ये दोनों नेचुरल मेथड है। ठीक है, तो आइए हम लोग देखते हैं कि स्कैटरिंग के द्वारा कैसे हम यूपीएल को पीपीएल में बदल सकते हैं और रिफ्लेक्शन के द्वारा कैसे हम यूपीएल को पीपीएल में बदल सकते हैं। ठीक है, क्योंकि पहला वाला तो इजी है, पोलरॉइड के इस्तेमाल से यूपीएल तो ऑटोमेटिक पीपीएल में बदलता है, लेकिन स्कैटरिंग और रिफ्लेक्शन ये दोनों तरीका आज हम लोग डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर लिखे हैं बाय स्कैटरिंग, यानी प्रकीर्णन द्वारा। तो मान लीजिए यह एक मीडियम है, ये जो है यह एक मीडियम है, माध्यम है जो गैस का बना हुआ है। इसका मतलब इसके अंदर कौन सा मॉलिक्यूल्स होगा? गैस का मॉलिक्यूल होगा, यानी गैस के अणुओं से बना यह एक माध्यम है। जैसे पृथ्वी के चारों तरफ जो गैसों का आवरण है उसको आप वायुमंडल कहते हैं। तो जिस प्रकार एटमॉस्फेयर गैस का बना एक मीडियम है, उसी प्रकार यह एक गैसियस मीडियम है। ठीक है, यहां पर हमने तीन एक्सिस दिखाया है। ये हो गया एक्स एक्सिस, ये वाला हो गया वाई एक्सिस और ये हो गया जेड एक्सिस, ठीक है। मान लेते हैं ये जो इंसिडेंट लाइट है, जिसको हम आपतित प्रकाश कहते हैं, ये जो इंसिडेंट लाइट है ये कैसा है, यूपीएल, ये अनपोलराइज लाइट है, ये अध्रुवित प्रकाश है। मान लीजिए ये 100% है, तो जब यह यूपीएल लाइट इस माध्यम से होकर गुजरेगा तो इसका कुछ भाग गैस मॉलिक्यूल के द्वारा एब्जॉर्ब हो जाएगा, अवशोषित हो जाएगा। तो मान लीजिए इस यूपीएल लाइट का 20% पार्ट एब्जॉर्ब हो गया, ठीक है, गैस के अणुओं के द्वारा अवशोषित हो गया, तो 80% जो लाइट होगा वो बाहर निकल जाएगा। इसको हम ट्रांसमिटेड लाइट या निर्गत प्रकाश कहेंगे, ठीक है। और ये जो 20% एब्जॉर्ब हो गया गैस मॉलिक्यूल के द्वारा, ये बाद में क्या होता है कि ये चारों डायरेक्शन में फिर स्कैटर होता है। यही लाइट, जो लाइट एब्जॉर्ब होता है वो बाद में उसका क्या होता है, स्कैटरिंग होता है चारों डायरेक्शन में, हर डायरेक्शन में इसका स्कैटरिंग होता है। तो ऐसा देखा गया है कि जो लाइट, जो स्कैटर्ड लाइट इंसिडेंट लाइट के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में स्कैटर होता है, मतलब वैसा लाइट जिसका स्कैटरिंग किधर होता है, वाई एक्सिस के अलोंग या जेड एक्सिस के अलोंग। सीधा समझिए कि इंसिडेंट लाइट का डायरेक्शन किधर है, एक्स के अलोंग, तो स्कैटर्ड तो चारों डायरेक्शन में होगा स्कैटरिंग। तो जो लाइट का स्कैटरिंग, जिस लाइट का स्कैटरिंग वाई एक्सिस के अलोंग होता है, यानी इंसिडेंट लाइट के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में, और जेड एक्सिस के अलोंग होता है, वो ऑटोमेटिक पीपीएल हो जाता है, यानी ये पोलराइज हो जाता है। लेकिन ये जो ट्रांसमिटेड लाइट है ये अनपोलराइज बना रहता है, ये यूपीएल ही रहेगा। इसका मतलब इंसिडेंट लाइट कैसा था, यूपीएल, ट्रांसमिटेड लाइट क्या है, यूपीएल, लेकिन वाई एक्सिस के अलोंग जो स्कैटर हुआ वो पीपीएल हो जाएगा और जेड एक्सिस के अलोंग जो स्कैटर हो गया वो भी पीपीएल हो जाएगा। क्लियर है? तो फिर से समझिए कि अध्रुवित प्रकाश किस प्रकार हमारा ध्रुवित प्रकाश में बदलता है। तो अगर अध्रुवित प्रकाश एक्स एक्सिस के दिशा में जा रहा है और इसके लंबवत दिशा में, यानी इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जो लाइट स्कैटर होगा, माने वैसा लाइट जो इंसिडेंट लाइट के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में स्कैटर हो, अर्थात वाई के अलोंग स्कैटर हो, जेड के अलोंग स्कैटर हो, तो ये सारा लाइट क्या हो जाएगा, पीपीएल। यहाँ पर देखिए तीन डॉट का मतलब पीपीएल और तीन लाइन का भी मतलब क्या हो जाता है, पीपीएल। तो ये जो स्कैटर्ड लाइट है किस डायरेक्शन में, इंसिडेंट रे के परपेंडिकुलर डायरेक्शन यानी वाई और जेड के डायरेक्शन में जो लाइट स्कैटर हुआ है वह ऑटोमेटिक क्या हो जाता है, पीपीएल। तो इस तरह से यूपीएल लाइट पीपीएल लाइट में कन्वर्ट होता है, ठीक है। तो यह एक नेचुरल फेनोमेना है जो एटमॉस्फेयर में होता है। अब सेकेंड मेथड देखते हैं, इसको एक बार हम पढ़ते हैं।
Method of polarisation, आज का टॉपिक क्या है? मेथड ऑफ polarisation अर्थात ध्रुवण की विधियाँ। तो फर्स्ट मेथड क्या हो गया? बाय स्कैटरिंग यानी प्रकीर्णन द्वारा। When UPL unpolarized light passes through, when when UPL passes through a medium then scattering takes place. जब अनपोलराइज्ड लाइट किसी माध्यम से होकर गुजरता है तो क्या होता है? स्कैटरिंग होता है। It has been found that, ऐसा पाया गया है, स्कैटर्ड लाइट, जो स्कैटर्ड लाइट है, प्रकीर्णित प्रकाश है, perpendicular to the direction of incident light, यानी आपतित प्रकाश के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जो लाइट हमारा स्कैटर होता है वो बिकम्स पोलराइज, वो ऑटोमेटिक पोलराइज हो जाता है। यानी जिस लाइट का स्कैटरिंग इंसिडेंट लाइट के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में होता है वो क्या हो जाता है? पोलराइज हो जाता है। While the transmitted light in the direction of incident light remains unpolarise, और जो ट्रांसमिटेड लाइट होता है इंसिडेंट लाइट के डायरेक्शन में वो क्या रहता है? अनपोलराइज। इसको एक बार हिंदी में पढ़ते हैं। जब अध्रुवित प्रकाश किसी माध्यम से गुजरता है, जब यूपीएल लाइट किसी मीडियम से पास होता है तो प्रकीर्णन होता है। यहाँ पर डायग्राम में देखिए, ये यूपीएल लाइट है, ये जो इंसिडेंट लाइट है ये कैसा है? यूपीएल। तो यह जब इस मीडियम से पास होगा, ये जो हमने बॉक्स बनाया है यह एक मीडियम है, तो जब इस मीडियम से पास होगा तो इसका कुछ पार्ट क्या होगा? एब्जॉर्ब। मान लीजिए 20% एब्जॉर्ब हो गया और बाकी पार्ट बाहर निकल जाएगा। तो इस बाहर निकले गए लाइट को हम निर्गत प्रकाश या ट्रांसमिटेड लाइट कहते हैं, जो यूपीएल ही रहेगा। तो ये यूपीएल था, यूपीएल ही रहा। लेकिन ये जो पार्ट एब्जॉर्ब हुआ 20%, वो बाद में चारों डायरेक्शन में स्कैटर होगा। तो वैसा स्कैटर्ड लाइट जो इंसिडेंट लाइट के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में होता है, जैसे वाई के लॉन्ग या जेड के लॉन्ग, ये वाई एक्सिस एक्स एक्सिस पर परपेंडिकुलर है और ये जेड एक्सिस भी एक्स एक्सिस पर परपेंडिकुलर है। तो जिस लाइट का स्कैटरिंग इंसिडेंट लाइट के परपेंडिकुलर डायरेक्शन यानी वाई या जेड के लॉन्ग होता है, वो ऑटोमेटिक क्या हो जाता है? पीपीएल। तो यहाँ पे लिखा हुआ है, ऐसा पाया गया है कि आपतित प्रकाश के लंबवत प्रकीर्णित प्रकाश ध्रुवित हो जाता है। यानी यह जो आपतित प्रकाश है इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जो प्रकीर्णित प्रकाश है वो क्या हो जाता है? पीपीएल हो जाता है। जबकि आपतित प्रकाश की दिशा में निर्गत प्रकाश अध्रुवित रहता है। जबकि आपतित प्रकाश की दिशा में ये जो निर्गत प्रकाश है ये क्या रहेगा? अध्रुवित रहेगा। ठीक है, इसको दो मिनट देखिए।
अब सेकेंड क्या है? बाय स्कैटरिंग। पहला तो हो गया, पहला हो गया स्कैटरिंग के द्वारा, अब है बाय रिफ्लेक्शन। सेकेंड मेथड क्या है? बाय रिफ्लेक्शन, यानी परावर्तन के द्वारा। तो अब हम यह जानेंगे कि परावर्तन के द्वारा हम किस प्रकार यूपीएल को पीपीएल में बदल सकते हैं। तो मान लीजिए ये इंसिडेंट रे है, ठीक है, ये इंसिडेंट रे है, इधर कौन सा मीडियम है? एयर। और ये जो देख रहे हैं यह एक ग्लास स्लैब है। ये क्या है? यह कांच, कांच का एक स्लैब है। It is a glass slab. इस ग्लास स्लैब का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू, ठीक है, और इधर एयर है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है? वन। और ये जो इंटरफेस है ये एयर ग्लास इंटरफेस है, एयर ग्लास इंटरफेस यानी हवा कांच अंतरापृष्ठ। इस इंटरफेस पर एक लाइट है जो इंसिडेंट हुआ, तो ये इंसिडेंट रे हो गया, यहां पर ये रिफ्लेक्टेड रे हो गया और यहां पर ये रिफ्रैक्टेड रे हो गया, ठीक है। मान लीजिए इंसिडेंट लाइट हंड्रेड परसेंट आ रहा है, तो इसमें मैक्सिमम पार्ट क्या होगा? रिफ्रैक्ट होगा। मान लो नाइंटी परसेंट रिफ्रैक्ट हो गया, तो टेन परसेंट भी तो रिफ्लेक्ट होगा, दस परसेंट परावर्तित होगा, नब्बे परसेंट अपवर्तित होगा। क्लियर है? मान लीजिए एंगल ऑफ इंसिडेंस आई है और आई का वैल्यू किसके बराबर है? आई बी, जहां आई बी को हम ब्रूस्टर एंगल कहते हैं। कौन सा एंगल कहते हैं? ब्रूस्टर एंगल। तो मान लेते हैं ब्रूस्टर एंगल का वैल्यू 40 डिग्री है। ब्रूस्टर एंगल का वैल्यू कितना है? 40 डिग्री। तो अगर आई का वैल्यू आई बी हो, यानी एंगल ऑफ इंसिडेंस का वैल्यू ब्रूस्टर एंगल के बराबर हो, तो ये जो रिफ्लेक्टेड लाइट है और ये जो रिफ्रैक्टेड लाइट है, यानी परावर्तित प्रकाश और अपवर्तित प्रकाश एक दूसरे पर क्या हो जाता है? परपेंडिकुलर। ये देख रहे हैं, ये एंगल नब्बे डिग्री है। फिर से समझिए कि ये एयर ग्लास इंटरफेस है। इस इंटरफेस पर जब कोई भी किरण कितने एंगल पर आपतित हो, ब्रूस्टर कोण पर आपतित हो, ये आईबी मतलब ब्रूस्टर एंगल होता है, तो जब कोई भी प्रकाश ब्रूस्टर एंगल के बराबर कोण पर आपतित होता है, इंसिडेंट होता है, तो उस स्थिति में reflected light and refracted light यह दोनों एक दूसरे पर परपेंडिकुलर हो जाता है। और ऐसा देखा गया है कि इस सिचुएशन में ये जो परावर्तित प्रकाश है ये कंप्लीटली पोलराइज होता है। ये कंप्लीटली क्या हो जाता है? पोलराइज, यानी पूर्ण रूप से ये ध्रुवित होता है। जबकि ये जो रिफ्रैक्टेड लाइट है यानी अपवर्तित प्रकाश, ये पार्शियली पोलराइज होता है। कैसा होता है? पार्शियली पोलराइज का मतलब होता है ये पूर्णतः ध्रुवित नहीं होता है, बल्कि आंशिक रूप से ध्रुवित होता है। ठीक है, इस बात को समझ गए। तो इस तरह हम देख रहे हैं कि परावर्तन के द्वारा, इसका मतलब बाय रिफ्लेक्शन यूपीएल किसमें बदल रहा है? पीपीएल, क्योंकि ये जो इंसिडेंट लाइट है ये क्या है? यूपीएल।
यहाँ पर इंसिडेंट लाइट कैसा है? यूपीएल लेकिन जो रिफ्लेक्टेड लाइट है, वो क्या बन गया? पीपीएल और जो रिफ्रैक्टेड लाइट है, वो पार्शियली पोलराइज है, ठीक है? लेकिन यह सब में एक कंडीशन है। कंडीशन क्या है कि आई का वैल्यू किसके बराबर होना चाहिए? आईबी अगर आई का वैल्यू आईबी के बराबर होगा तो ये एंगल 90 डिग्री हो जाएगा। ये जो रिफ्लेक्टेड लाइट और रिफ्रैक्टेड लाइट के बीच का एंगल है, ये 90 होगा। साथ ही साथ हमारा रिफ्लेक्टेड लाइट कंप्लीटली पोलराइज होगा। ठीक है? तो इस कंडीशन पर दो बात होगा। अगर आई का वैल्यू आईबी के बराबर होगा तो पहला ये होगा कि ये थीटा 90 डिग्री होगा, ठीक है? यानी ये दोनों रे एक दूसरे पर परपेंडिकुलर होगा, और दूसरा ये होगा कि रिफ्लेक्टेड लाइट कंप्लीटली पोलराइज होगा। यहाँ पर देखिए तीन डायग्राम मैंने बनाया है। पहले डायग्राम में ये देख रहे हैं, ये ग्लास स्लैब है। ये क्या है? ग्लास स्लैब है। ये इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे, और ये क्या है? रिफ्रैक्टेड रे। ये आपतित किरण, परावर्तित किरण, अपवर्तित किरण, ठीक है? यहाँ पर एंगल ऑफ़ इंसिडेंस आई है, ठीक है? और एंगल ऑफ़ रिफ्रैक्शन यानी अपवर्तन कोण कितना है? आर. और ये थीटा क्या है? ये reflected ray and refracted ray के बीच का एंगल है थीटा, यानी परावर्तित किरण और अपवर्तित किरण के बीच का कोण है थीटा। फिर से समझिए, आई हो गया एंगल ऑफ़ इंसिडेंस, are हो गया एंगल ऑफ़ रिफ्रैक्शन, थीटा हो गया angle between reflected ray and refracted ray, ठीक है। अगर आई का वैल्यू आईबी से कम हो, आप डायग्राम में देख सकते हैं, मान लीजिए आईबी का वैल्यू जो ब्रूस्टर कोण है, ब्रूस्टर कोण का मान मान लीजिए 40 डिग्री है, क्लियर। तो अगर ब्रूस्टर कोण 40 डिग्री है और ये जो लाइट आ रहा है वो 40 से कम एंगल पे आ रहा है, ये जो आपतन कोण है एंगल ऑफ़ इंसिडेंस, इसका वैल्यू 40 डिग्री से अधिक है या कम है? ये तो बहुत छोटा एंगल है, इसका मतलब ये आई का वैल्यू आईबी से कम है। तो अगर आई का मान आईबी से कम होगा तो आप डायग्राम में खुद देखिए कि इस थीटा का वैल्यू क्या हो जाएगा, 90 से अधिक होगा। और इस कंडीशन में जो रिफ्लेक्टेड लाइट है और जो रिफ्रैक्टेड लाइट है, ये दोनों पार्शियली पोलराइज होगा, इसमें से कोई भी रे कंप्लीटली पोलराइज नहीं होगा। क्लियर। हमारा जो इंसिडेंट रे है ये क्या है, यूपीएल। जो इंसिडेंट लाइट है वो क्या है, यूपीएल। और जो रिफ्लेक्टेड और रिफ्रैक्टेड लाइट है वो क्या है, पार्शियली पोलराइज है। कब? जब आई का वैल्यू आईबी से कम हो। सेकेंड केस, अगर आई का वैल्यू एंगल ऑफ़ इंसिडेंस का वैल्यू आईबी से बड़ा हो, यानी ब्रूस्टर एंगल से बड़ा हो, मान लीजिए ब्रूस्टर एंगल 40 डिग्री है, तो अगर आपतन कोण का मान 40 डिग्री से बड़ा हो जाए, देख रहे हैं यहाँ पर ये 40 से बड़ा है, मान लो ये 60 डिग्री है, तो ये तो 40 से बड़ा हो गया, ब्रूस्टर एंगल से बड़ा हो गया। तो ऐसे कंडीशन में ये जो थीटा है, मतलब रिफ्लेक्टेड रे और रिफ्रैक्टेड रे के बीच का जो एंगल थीटा है, वो 90 से कम हो जाएगा। और जब ये 90 से कम होगा तो इसमें से दोनों पार्शियली पोलराइज होगा, कोई भी कंप्लीट पोलराइज नहीं होगा। अब थर्ड कंडीशन देखिए, अगर मान लो आई का मान आई के बराबर हो जाए, एंगल ऑफ़ इंसिडेंस का वैल्यू किसके बराबर हो जाए, ब्रूस्टर एंगल के बराबर, तो हमारा थीटा 90 डिग्री के बराबर होगा। पहले केस में क्या बताए थे, आई का वैल्यू जब लेस देन आई बी होता है तो थीटा ग्रेटर देन 90, मतलब एक छोटा होगा तो दूसरा बड़ा, एक बड़ा होगा तो दूसरा छोटा, एक बराबर होगा तो दूसरा भी बराबर। इसका मतलब अगर आई का वैल्यू आई बी के बराबर होगा तो थीटा कितना डिग्री होगा, 90 डिग्री। और ऐसे कंडीशन में जो आपका रिफ्लेक्टेड रे है ये तो कंप्लीट पोलराइज होगा, लेकिन रिफ्रैक्टेड रे अभी भी क्या होगा, पार्शियली पोलराइज ही रहेगा। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि जो आपतित किरण है यानी इंसिडेंट लाइट वो तो यूपीएल है, लेकिन जो रिफ्लेक्टेड लाइट है वो ऑटोमेटिक पीपीएल हो जाएगा। लेकिन सवाल है कि यहाँ भी रिफ्लेक्शन हो रहा है, इसमें भी रिफ्लेक्शन हो रहा है, इसमें भी रिफ्लेक्शन हो रहा है, तो इसमें पहले वाले में जो ये रिफ्लेक्टेड लाइट है, परावर्तित प्रकाश है, ये तो कंप्लीट पोलराइज नहीं हुआ, दूसरे में भी नहीं हुआ, लेकिन तीसरे में कंप्लीट पोलराइज हुआ। ऐसा क्यों? क्योंकि तीसरे में क्या है, आई का वैल्यू आई बी के बराबर है। तो इस कंडीशन को याद रखें कि जब आपतन कोण का मान ब्रूस्टर कोण के बराबर हो जाए तो उस स्थिति में जो परावर्तित प्रकाश है वो पूर्णतः ध्रुवित हो जाती है। If I is if I is equal to I B then the reflected light becomes completely polarize, ठीक है, जबकि रिफ्रैक्टेड लाइट पार्शियली पोलराइज रहता है। अब यहाँ समझिए, आईबी को हम कहते हैं ब्रूस्टर एंगल यानी ब्रूस्टर कोण। ये ब्रूस्टर एक वैज्ञानिक का नाम है, ब्रूस्टर एक साइंटिस्ट का नाम है, तो आईबी को क्या कहेंगे, ब्रूस्टर एंगल, और आईपी को कहते हैं angle of polarisation, I I P angle of polarisation, इसको ध्रुवन कोण कहते हैं। तो यह दोनों एक ही चीज है, आप ब्रूस्टर एंगल बोलिए या एंगल ऑफ polarisation बोलिए, मतलब आईबी और आईपी दोनों एक ही चीज है, ठीक है। आप आईबी भी लिख सकते हैं, आईपी भी लिख सकते हैं। अब यहाँ देखिए इस डायग्राम में एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना है, ब्रूस्टर एंगल के बराबर है। तो अगर आपतन कोण का मान आईबी के बराबर है तो परावर्तन कोण का भी मान आईबी के बराबर होगा, क्योंकि आप पढ़े हैं कि angle of incidence, angle of reflection हमेशा बराबर होता है, आपतन कोण हमेशा परावर्तन कोण के बराबर होता है। तो अगर आपतन कोण का वैल्यू आईबी के बराबर है तो परावर्तन कोण का भी वैल्यू आईबी के बराबर होगा। और मान लीजिए अपवर्तन कोण का वैल्यू are है, क्लियर। तो चूँकि आपतन कोण का मान आईबी के बराबर है, एंगल ऑफ इंसिडेंस का वैल्यू ब्रूस्टर एंगल के बराबर है, इसीलिए ये जो रिफ्लेक्टेड लाइट है और ये जो रिफ्रैक्टेड लाइट है यह एक दूसरे पर लंब होगा, यानी ये 90 डिग्री होगा। क्लियर है।
अब देखिए, ये बीच में जो डॉटेड लाइन दिखाया गया है, ये नॉर्मल लाइन है। ये नॉर्मल है कि नहीं? यहाँ पर रिफ्लेक्शन भी हो रहा है, रिफ्रैक्शन भी हो रहा है, ठीक है? तो ये जो नॉर्मल लाइन है, तो आप पढ़ें स्ट्रेट लाइन पर ये जो हाफ मून बन रहा है, ये 180 डिग्री होगा। ध्यान से देखिए, तो इसमें तीन एंगल है। पहला एंगल है आईबी, दूसरा एंगल है 90 और तीसरा एंगल है आर। तो IB plus R plus 90, इस तीनों एंगल का सम 180 होगा, क्योंकि ये आधा चाँद बना रहा है। तो यहाँ से आईबी प्लस आर बराबर इस 90 डिग्री को इधर लाके घटाएँगे तो क्या बचेगा? 90। इसका मतलब ध्यान से सुनिए, ये जो ब्रूस्टर एंगल है आईबी और ये जो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन है आर, यानी ब्रूस्टर कोण और अपवर्तन कोण का योगफल हमेशा 90 डिग्री होता है। ये पहला इक्वेशन हो गया। अब स्नेल का नियम पढ़े हैं। स्नेल का नियम होता है म्यू वन साइन आई बराबर म्यू टू साइन are. यहाँ पर म्यू वन पहले मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है और म्यू टू दूसरे मीडियम का। तो यहाँ पर ध्यान से देखिए, ये इंसिडेंट लाइट है जो किस मीडियम से आ रहा है? एयर से। तो फर्स्ट मीडियम मेरा म्यू वन, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन, और ये जो रिफ्रैक्टेड लाइट है ये किस मीडियम में गया? ग्लास। तो यहाँ पर सेकेंड मीडियम जो म्यू टू है इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या हो जाएगा? म्यू, क्योंकि ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू माना गया है। तो यहाँ पर स्नेल का नियम लगाइए। स्नेल का नियम कब लगाते हैं? अपवर्तन के लिए लगाते हैं, यानी रिफ्रैक्शन के लिए आपका स्नेल का नियम यूज होता है। तो यहाँ पर स्नेल का नियम है म्यू वन साइन आई बराबर म्यू टू साइन are. अब पहले माध्यम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, पहला माध्यम एयर है तो वन, एंगल ऑफ इंसिडेंस यानी आपतन कोण का मान कितना है? आईबी, तो साइन आईबी। सेकेंड मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, सेकेंड मीडियम आपका ग्लास है तो म्यू और साइन आर, आर क्या है? एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन, जिसका वैल्यू नहीं पता। Sine IB equal to mu sine. अब आर का वैल्यू पहले इक्वेशन से निकालिए तो आर का मान कितना आएगा? आर का मान आएगा 90, इस आईबी को इधर ले आके घटा दो तो 90 में अगर आईबी घटाएँगे तो आर होगा, यानी आईबी और आर का सम 90 होता है। मान लो आईबी का वैल्यू 60 है तो आर का वैल्यू 30 होगा। क्लियर है? तो आर के जगह हम यहाँ पर क्या लिखेंगे? 90 माइनस आईबी लिख सकते हैं। साइन आईबी बराबर म्यू साइन 90 माइनस आईबी को कॉस आईबी लिखेंगे। ट्रिगोनोमेट्री में पढ़े होंगे साइन 90 माइनस थीटा बराबर कॉस थीटा। अब इस कॉस आईबी को अगर हम नीचे ले आए, क्योंकि ये मल्टीप्लाई में है, तो साइन आईबी बटे कॉस आईबी, इसको क्या लिखेंगे? टेन आईबी, टेन आईबी बराबर म्यू। तो यहाँ से आईबी का वैल्यू यानी ब्रूस्टर एंगल का वैल्यू कितना मिल गया? टेन इनवर्स म्यू। तो आर का वैल्यू कितना मिल जाएगा? 90 माइनस आईबी। आर का मान कितना है? 90 माइनस आईबी, तो 90 माइनस टेन इनवर्स म्यू। तो इस तरह से हमको आईबी का मान भी मिल गया और आर का भी मान मिल गया। ठीक है।
सेकेंड नंबर देखिए, बाय रिफ्लेक्शन यानी परावर्तन द्वारा। व्हेन यूपीएल, जब अनपोलराइज्ड लाइट इज इंसिडेंट, आपतित होता है, एट ए पर्टिकुलर एंगल, एक खास कोण पर आपतित होता है, जिस खास कोण को क्या कहते हैं, आईबी, या इसको आईपी भी कहते हैं, ब्रूस्टर कोण या एंगल ऑफ polarisation यानी ध्रुवण कोण। तो जब अनपोलराइज्ड लाइट एक खास कोण आईबी पर आपतित होता है, कहां, on the boundary of two media, यानी दो माध्यम के बाउंड्री पर यानी इंटरफेस पर, ठीक है, एक माध्यम हवा है, एक माध्यम ग्लास है, तो उसके बाउंड्री पर यानी इंटरफेस पर जब कोई अध्रुवित प्रकाश एक खास कोण पर आपतित होता है, then reflected and refracted light becomes perpendicular to each other. तो दोनों जो रे है, परावर्तित और अपवर्तित, दोनों एक दूसरे पर क्या होता है, परपेंडिकुलर। इन दिस सिचुएशन, इस स्थिति में reflected light becomes completely polarise, जो आपका परावर्तित प्रकाश है वो तो कंप्लीटली पोलराइज होता है, while refracted light becomes partially polarise, जबकि अपवर्तित प्रकाश आंशिक रूप से ध्रुवित होता है, ये पूरी तरह ध्रुवित नहीं होता है, थोड़ा सा ध्रुवित होगा और बाकी अध्रुवित रहेगा। This is called Brewster law, इसी को ब्रूस्टर का नियम कहते हैं। यह नियम काफी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में आ चुका है कि ब्रूस्टर का नियम क्या है। The particular value of angle of incidence, और एंगल ऑफ इंसिडेंस का जो खास मान है इज कॉल्ड ब्रूस्टर एंगल, उसको हम ब्रूस्टर एंगल कहते हैं, और एंगल ऑफ polarisation आईपी, या इसको हम एंगल ऑफ polarisation यानी ध्रुवण कोण भी कहते हैं, ठीक है। डायग्राम में हम देखिए, ये ग्लास स्लैब है, इस ग्लास स्लैब का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू है। इधर कौन सा मीडियम है, एयर, हवा, जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन होगा। ये एयर ग्लास इंटरफेस है, ये बीच वाला जो है, ये इंसिडेंट रे है, इंसिडेंट लाइट यानी आपतित प्रकाश। आने वाला जो लाइट है वो यूपीएल है यानी अनपोलराइज है, अध्रुवित है। यह कितने एंगल पर आ रहा है, आईबी, और यहां पर कुछ पार्ट क्या हो गया, रिफ्लेक्ट हो गया, और कुछ लाइट रिफ्रैक्ट हो गया। मान लीजिए सौ परसेंट लाइट आया तो दस परसेंट परावर्तित हो गया और नब्बे परसेंट अपवर्तित हो गया। तो अगर आई का मान आईबी के बराबर है तो पहली बात ये थीटा कितना होगा, नब्बे, और दूसरा बात ये जो रिफ्लेक्टेड लाइट होगा वो पीपीएल हो जाएगा। ये ऑटोमेटिक होता है, ये नेचुरल फिनोमेना है। और ये जो रिफ्रैक्टेड लाइट है, अपवर्तित प्रकाश, ये पार्शियली पोलराइज होता है यानी आंशिक रूप से ध्रुवित होता है, ठीक है। एक बार हिंदी में पढ़ते हैं।
जब अध्रुवित प्रकाश दो माध्यमों के अंतरापृष्ठ पर एक खास कोण पर आपतित होता है, ठीक है, ये हमारा अध्रुवित प्रकाश है। डायग्राम में देखिए ये कैसा प्रकाश है, अध्रुवित, और यह एक खास कोण पर क्या हो रहा है, आपतित हो रहा है। किस पर आपतित हो रहा है, तो दो माध्यम के अंतरापृष्ठ पर। तो परावर्तित और अपवर्तित प्रकाश एक दूसरे पर लंब हो जाती है, ठीक है। ये जो आपका परावर्तित प्रकाश है और अपवर्तित प्रकाश है, यह दोनों क्या हो गया, एक दूसरे पर परपेंडिकुलर। साथ ही साथ इस स्थिति में हम ये देखते हैं कि परावर्तित प्रकाश पूर्णतः ध्रुवित होती है, जबकि अपवर्तित प्रकाश आंशिक रूप से ध्रुवित होती है। तो ये जो परावर्तित प्रकाश है ये कंप्लीट पोलराइज होता है, जबकि रिफ्रैक्टेड लाइट जो है वो आंशिक रूप से पोलराइज होता है, यानी पार्शियली पोलराइज होता है। इस नियम को ब्रूस्टर का नियम कहते हैं। आपतन कोण के इस खास मान को ब्रूस्टर कोण या ध्रुवण कोण कहते हैं, ठीक है। अब देखिए ये जो पॉइंट P है, यहां पर स्नेल का नियम लगा सकते हैं। तो यहां पर हम लिखेंगे using Snell's law at point P। तो पहला मीडियम एयर है तो one sine angle of incidence IB है तो वन साइन आईबी बराबर सेकेंड मीडियम ग्लास में लाइट गया है रिफ्रैक्शन के कारण, तो सेकेंड मीडियम का हो गया mu sine angle of refraction R है। तो स्नेल का नियम कहां लगता है, जहां लाइट का रिफ्रैक्शन होता है। तो यहां पर भी पॉइंट पी पर लाइट का रिफ्रैक्शन हो रहा है, तो इस नियम को हम यूज कर सकते हैं। Sine I B equal to mu sine R के जगह हम लिख सकते हैं 90 माइनस आई बी। आर का वैल्यू किसके बराबर होगा, 90 माइनस आई बी, क्योंकि आई बी और आर इस दोनों का योगफल हमेशा 90 डिग्री होता है। Sine I B equal to mu sine 90 minus theta cos I B होगा, cos theta. Cos I B को नीचे लाओ, टेन आई बी म्यू होगा, इसका मतलब आई बी ब्रूस्टर एंगल का वैल्यू कितना मिल गया, tan inverse mu. Brewster angle का वैल्यू मिल गया टेन इनवर्स म्यू। तो यहां से आर का वैल्यू निकल जाएगा, 90 में आई बी घटा दो, और आई बी का वैल्यू कितना आया, टेन इनवर्स म्यू। तो हमारा आर का वैल्यू कितना मिल जाएगा, आर का वैल्यू हो जाएगा 90 माइनस आई बी, इसका मतलब 90 माइनस टेन इनवर्स म्यू। अब यहां पर देखिए पहला नोट पॉइंट है, for air glass interface, air और ग्लास इंटरफेस के लिए आईबी का, आईबी का वैल्यू क्या होगा। तो आईबी का अभी अभी हमने फॉर्मूला पढ़ाया, टेन इनवर्स म्यू होता है, जहां म्यू ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है। तो अगर एयर ग्लास इंटरफेस होगा, हम जानते हैं ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.5 यानी थ्री बाई टू होता है, तो उस हिसाब से एयर ग्लास इंटरफेस के लिए ब्रूस्टर एंगल का वैल्यू होगा tan inverse three by two.
बराबर 56.3 डिग्री, ये फिक्स होता है। एयर ग्लास इंटरफेस के लिए ब्रूस्टर एंगल 56.3 डिग्री होता है। इसका मतलब एयर ग्लास इंटरफेस पर अगर कोई किरण, कोई अध्रुवित प्रकाश इस एंगल पर आपतित होगा तो जो परावर्तित प्रकाश होगा वो ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, पोलराइज हो जाएगा। Second, if I less than I B then theta greater than 90। अगर आई का मान ब्रूस्टर एंगल से कम होगा तो जो थीटा है वो 90 डिग्री से अधिक होगा, यानी जो परावर्तित और अपवर्तित प्रकाश के बीच का कोण है वो 90 से अधिक होगा। इन दिस सिचुएशन, इस स्थिति में both reflected and refracted light are partially polarise. इस अवस्था में जो आपका परावर्तित और अपवर्तित प्रकाश है दोनों क्या होगा, पार्शियली पोलराइज होगा, कंप्लीट पोलराइज नहीं होगा। अगर आई का मान आईबी से बड़ा होगा तो थीटा 90 से कम होगा। इस अवस्था में क्या होगा, both reflected and refracted light are partially polarise. ठीक है, तो सवाल है कंप्लीट पोलराइज कब होगा, तो जब आई का मान आईबी के बराबर होगा तो थीटा का मान 90 होगा। तो इस सिचुएशन में क्या होगा कि reflected light becomes completely polarise but the refracted light becomes partially polarise. तो इस सिचुएशन में जो परावर्तित प्रकाश है वो पूर्णतः ध्रुवित होगा, जबकि अपवर्तित प्रकाश आंशिक रूप से ध्रुवित होगा। तो हम लोग को ये वाला केस याद रखना है कि अगर आई का मान, अगर आपतन कोण का मान ब्रूस्टर कोण के बराबर हो तो परावर्तित प्रकाश ध्रुवित हो जाती है, और इस स्थिति में दोनों किरण क्या है, अब परावर्तित और अपवर्तित दोनों एक दूसरे पर लंब होता है। इंग्लिश में बोलेंगे, when angle of incidence is equal to Brewster angle, then the reflected light and refracted light becomes perpendicular to each other. In this situation, the reflected light becomes completely polarized while the refracted light becomes partially polarized. ठीक है, तो आज आपका wave optics भी खत्म हो गया। यहाँ पर देखिए हमने लिखा है एंड ऑफ wave optics, तो रे ऑप्टिक्स भी खत्म, wave optics भी खत्म, इसका मतलब ऑप्टिक्स खत्म हो गया। अब हम तीन चार पांच दिन के बाद इलेक्ट्रोस्टैट स्टार्ट करेंगे। ठीक है, आपका सेकंड चैप्टर क्या था, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, तो पहला चैप्टर खत्म हो गया। ठीक है, और एक चीज हम आपको एडवाइस देना चाहते हैं, क्योंकि अभी लॉकडाउन का समय चल रहा है, आप लोग अभी ऑनलाइन क्लास ले रहे हैं, तो न्यूमेरिकल पे ज्यादा ध्यान मत दीजिए। अभी आपको मेनली सीखना है थ्योरी, क्योंकि ये थ्योरी का कॉन्सेप्ट जितना स्ट्रांग होगा उतना फॉर्मूला हो जाएगा। अच्छा, फॉर्मूला पे पकड़ बनाने के लिए आपको थ्योरी अच्छे से समझना होगा। अगर थ्योरी क्लियर होगा तो फॉर्मूला क्लियर होगा, तो इससे फायदा होगा कि long question, short question, objective और जो न्यूमेरिकल फार्मूला बेस्ड न्यूमेरिकल आता है बोर्ड एग्जाम में, वो, वो सारा कुछ हो जाएगा। तो इसलिए परेशान मत होइए, इस वीडियो को, इस लेक्चर को अच्छे से देखिए, पढ़िए, कॉपी में नोट करिए। और हाँ, न्यूमेरिकल आप एम करीम से बनाइए, इसमें जितना हम बताते हैं ठीक है, इसके अलावा आप एम करीम बुक से भी न्यूमेरिकल बना सकते हैं। जो दिक्कत होता है हमको व्हाट्सएप करिए या फोन पे पूछ सकते हैं, फोन करके भी, और या नहीं तो फिर जब क्लास खुलेगा तो आप पूछ सकते हैं। ठीक है, लेकिन अभी आप, आप थ्योरी को ज्यादा अच्छे से पढ़िए। ठीक है, thank you.